स्वागत है aarybhatt coaching classes में आप सभी का। आज के इस वीडियो में हम भिन्नों का योग, एडिशन ऑफ फ्रैक्शंस, इसकी अलग-अलग स्थितियां होती है कि जब हमारे जो हर होते हैं वो समान हो। यहाँ पर भिन्न जो होती है वो इस तरह से ए बटा बी के रूप में मान सकते हैं। जो ऊपर वाली जो संख्या होती है इसको हम अंश कहते हैं और नीचे वाली जो संख्या होती है इसे हर कहते हैं। तो यहाँ हमारे जो हर दिए गए हैं वो तीनों ही भिन्नों के समान है। अब हम इनकी जो योग करेंगे इनका, तो हमें इनका गुणनखंड करके लसा लेने की ज़रूरत नहीं होती। यहाँ पर यदि हमारे तीनों के तीनों क्या है, तीनों या कितने भी जो भी दे रखे हैं हमें अंश में और हर में मान, उसमें जो हर का मान है वो समान हो तो वो ही हमारा जो लसा आ जाता है तीनों भिन्नों का। उसके बाद में हम ऊपर वाली जो अंश की संख्या है उनका योग कर देते हैं केवल एक प्लस तीन प्लस पाँच, पाँच और तीन आठ, आठ और एक नौ, तो यहाँ पर नौ बटे छः आते हैं। अब ये संख्या विभाजित होती है तीन से, तो इसे विभाजित कर लेंगे तीन तीन नौ, तीन दोना छः। तो यहाँ पर अपने पास इन संख्याओं का जो योग आया है वो आया है तीन बटे दो। ये है यदि हमारी दी गई कोई भिन्न है उन जो उन्हें योग करना है, अगर उनके हर समान दिए गए हैं तो उनका जो लस आता है उनका हर होता है और उनके अंशों का योग कर देते हैं। ये हमारे जो भिन्न का है योग है समान हरों के अंदर। अब हम अलग-अलग अगर हमारे हर हो तो उस प्रकार का सवाल करेंगे। जब हर का मान क्या हो, असमान हो। यहाँ पर अपने पास में संख्या है पाँच बटे तीन प्लस दो बटे पाँच प्लस तीन बटे दस। ये जो दी गई संख्या है इनमें प्रत्येक का जो हर है वो अलग-अलग है, ठीक है। अब इस प्रकार की जो संख्या होती है इनका हम सबसे पहले गुणनखंड करके लसा लेते हैं। यहाँ पर हम तीन, पाँच और दस इन तीनों का लसा लेंगे तो दो का भाग देंगे, तीन में नहीं जाता वैसे के वैसे उतार देंगे, पाँच को भी ऐसे कैसे उतार देते हैं और दस में पाँच बार जाता है। उसके बाद में हम देंगे इसमें तीन का भाग, तीन में एक बार, पाँच में नहीं जाता तो जिन संख्या में नहीं जाता उसे वैसे के वैसे उतार देंगे। फिर अब पाँच का जाएगा तो नीचे अपने पास में जो ये भागफल है ये एक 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 आ जाता है। यहाँ हमारा गुणनखंड समाप्त हो चुका है। उसके बाद में इनका जो गुणनफल होगा वो हमारा लसा होगा। इन गुणनखंडों का जो गुणनफल होगा, तीन को पाँच से गुणा किया, पाँच दिया पंद्रह, और पंद्रह को दो से गुणा किया तो पंद्रह दूना तीस, तो हमारा जो लस आया है ये आया है तीस।
तीस हमारे पास में जो इन हर हर की दी गई संख्याओं का लसा आया है। अब हम सबसे पहले क्या करते हैं कि जो हर का भाग होता है वो लस में देते हैं। तो तीन का भाग तीस में दस बार जाएगा और दस को हम गुणा करेंगे पाँच से, प्लस पाँच का भाग देंगे तीस में छः बार जाएगा और छः को गुणा करेंगे दो से, प्लस दस का भाग तीस में तीन बार जाएगा और तीन को गुणा करेंगे तीन से। अब यहाँ पर जो संख्या हमें दी गई है इनका गुणनफल कर लेते हैं। दस को पाँच से गुणा किया पचास, प्लस छः को दो से गुणा किया बारह, प्लस तीन को तीन से गुणा किया नौ बटे तीस। इन सभी संख्याओं का हम योग कर लेंगे। नौ और दो ग्यारह, ग्यारह का एक हासिल का एक, एक एक दो, दो पाँच सात बटे तीस। तो हमारे पास में इन संख्याओं का जो योग आया है जिनके हर असमान है वो आया है इकहत्तर बटा तीस।